Baaz Ki tarah बनाओ attitude. कभी अगर बनना है तो बाज बनना, लेकिन कभी तोता मत बनना। तोता बोलता तो बहुत है, लेकिन ज़्यादा ऊंचाई तक उड़ नहीं सकता। बाज बोलता बहुत कम है, लेकिन सबसे ऊंचाई पर उड़ता है और बाकी पक्षियों का राजा होता है। एक बाज। आज मैं आपको पांच ऐसे पॉइंट्स बताऊंगा जो कि हर एक इंसान में बाज की तरह होनी चाहिए और सीखना चाहिए। लाइफ की बहुत बड़ी लर्निंग है इन फाइव पॉइंट्स में। पहला, बाज की तरह अकेला चलना सीखो। बाज अकेला उड़ता है और बाकी पक्षियों के मुकाबले सबसे ऊंचाई पर उड़ता है। बाज अकेला उड़ेगा, लेकिन कभी भी चिड़िया या छोटे पक्षियों के साथ नहीं उड़ेगा। बाज हमेशा या तो बाज के साथ ही उड़ता है या फिर अकेला उड़ता है। इससे हमें यह सीख मिलती है कि छोटी सोच वालों से हमेशा दूर रहे और अकेले रहो, क्योंकि यही वो समय है जब खुद को जानने का असली मौका मिलता है। तीसरा, बाज कभी भी मरी हुई चीज़ों को नहीं खाता। बाज कभी भी मरे हुए जानवरों को नहीं खाता। वह हमेशा जिंदा शिकार करता है और इससे हमें यह सीख मिलती है कि हमारा जो पास्ट है वो मर चुका है और हमें उसे मरे हुए थॉट्स पर ध्यान नहीं देना चाहिए और अपने आने वाली फ्रेश ताज़ी ज़िंदगी पर ध्यान देना चाहिए। अपनी पास्ट की पुरानी यादें जो तुम्हें तंग करती हो उन्हें वहीं रहने दो जहां उसकी जगह है, और तुम्हारे पास्ट की जगह है अपने वर्तमान में जगह मत दो। और एक बार तुम्हारा पास्ट तुम्हारे प्रेजेंट में आ गया तो तुम्हारा पास्ट भी कभी तुम्हारे प्रेजेंट में नहीं रहने देगा। पास्ट में तुम्हारे साथ कितना भी बुरा क्यों ना हो, वो सब यादें और थॉट्स मर चुके हैं और उस बाज की तरह बनो जो कभी भी मरी हुई चीज़ों को नहीं खाता। चौथा, मुश्किल समय में डरो नहीं। जब आंधी तूफान आती है तो बाज बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता है। जब बारिश होती है जो सारे पक्षी छिप कर बैठ जाते हैं, लेकिन बाज को बहुत मज़ा आता है। जब तेज़ हवाएं चलती हैं तो बाज उन हवाओं के सहारे तेज़ी से ऊपर की ओर उठता है और ऊपर उड़ते उड़ते इतना ऊपर उड़ जाता है कि बादलों से भी ऊपर पहुंच जाता है। और इससे भी एक बहुत बड़ी सीख मिलती है कि मुसीबत में भी मज़ा ढूंढो। और नेपोलियन हिल ने एक बार कहा था कि हर बड़ी चुनौती अपने साथ में एक बहुत बड़ा अवसर लेकर आती है, तो उस बाज की तरह तुम भी अपने अवसर को पहचानो। जिस दिन उन अवसरों को पहचान लिया, फिर सारी मुश्किलें तुम्हारे नीचे होंगी और तुम मुश्किलों के ऊपर होंगे।
पांचवा, कंफर्ट जोन से बाहर निकलो। बाज अपने घोंसले से सॉफ्ट घास को हमेशा निकाल देता है ताकि बाज का जो बच्चा होता है वो उसमें कंफर्टेबल ना हो सके, क्योंकि अगर वो घोंसले में कंफर्टेबल हो गया तो वह वहीं रहना पसंद करेगा। लेकिन बाज ऐसा कभी भी होने नहीं देता। बाज एक पक्षी है और उसे भी एक बात पता है कि कंफर्ट जोन में कोई ग्रोथ नहीं होता। लेकिन हम तो इंसान हैं और इंसान होने के बावजूद कई सारे लोग इस बात को नहीं समझते। आप जितना ज़्यादा कंफर्ट जोन में रहोगे, आपकी लाइफ आने वाले टाइम में उतनी ही अनकंफर्टेबल हो जाएगी। दोस्तों, मुझे पूरी उम्मीद है कि बाज द्वारा बताए गए इन पांच लेसन से आपको कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिली होगी। comment करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कौन सा सीख सबसे अच्छी लगी और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा।